जब मालिक कह रहे हो वैसे ही होगा और क्या।
जो सबसे पहले हमारी शादी हुई थी तो nirbhay gurjar से हुई थी।
मेरे पास बुलेट प्रूफ, मेरे पास AK-47 है, मेरे पास 315, मेरे पास 306 प्रशासन खुद देता है, आज पुलिस खुद मुझे देती है। मध्य प्रदेश के चुनाव में हर मेरा जवान कोने कोने पे लग चुका है। मुलायम सिंह की सरकार बनेगी या मुलायम सिंह कल सरकार चली है, सातों जो सरेंडर नहीं होंगे तो मुलायम सिंह सरकार में राइफल कसम खा के मैं कह रहा हूँ इस टाइम पर।
आज की कहानी एक ऐसे दुर्दांत डकैत की जिसे आजाद भारत के सबसे खूंखार और अय्याश डाकू होने का तमगा मिला। आज बात करेंगे चंबल के सबसे दुर्दांत और आखिरी डकैत की, जिसके आतंक से चंबल नहीं बल्कि भारत के कई राज्यों की पुलिस और नेता थर थर कांपते थे, जिसने 10 या 20 नहीं बल्कि पूरे 30 सालों तक अपना आतंक कायम रखा, जिसे अपने गैंग में लड़कियों को रखने का बड़ा शौक था। वह जितना दुर्दांत, निर्भीक, दुस्साहसी और बड़बोला था, उतना ही रंगीन मिजाज का भी था। जब भारत के कई गांवों में बिजली तक नहीं पहुंची थी, तब वह अपने गैंग के साथ मीडिया के सामने चंबल में ही टेलीविजन पर फिल्म देखता था और पुलिस उसका एक बाल भी टेढ़ा नहीं कर पाती थी। जिसके अपने बहू के साथ अवैध संबंध थे और अपने बेटे के सामने ही अपनी बहू के साथ वह शारीरिक संबंध बनाता था। उसके गैंग में 100 से ज्यादा लोग थे और वह सभी को वेतन देता था। वह विधानसभा और लोकसभा के चुनाव में अपने प्रत्याशी उतारता था और उनकी जीत सुनिश्चित होती थी। जी हां, मैं बात कर रहा हूं भारत के सबसे दुर्दांत, दुस्साहसी, निर्भीक और अय्याश डकैत nirbhay singh gujjar की। नमस्ते, मेरा नाम अंकित त्रिपाठी है। आप देख रहे हैं crime book YouTube channel. आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए। ये उस दौर की बात है जब चंबल की धरती में पेड़ों से ज्यादा डकैत थे, क्योंकि चंबल में पेड़ आज भी कम हैं, वहां झाड़ियां ज्यादा होती हैं। ये उस दौर की बात है जब हर 10 या 20 किलोमीटर बाद एक नए डकैत का खौफ होता था। यानी चंबल में डकैतों की भरमार थी, चाहे वह बात लाखन सिंह की हो या पान सिंह की या मान सिंह की हो या गब्बर सिंह की। चंबल को इन डकैतों से कभी फुर्सत ही नहीं मिली। साल 1961 औरैया जिले के एक पचदौरा गांव है। इसी गांव के एक बेहद गरीब घर में निर्भय का जन्म हुआ।
माँ बाप के अलावा निर्भय की 5 बहनें थीं। उसका जीवन गरीबी में गुजरता और वह थोड़ा बड़ा भी हो जाता है। निर्भय के पिता के पास खाने की तंगी थी। सिंचाई के साधन की कमी के कारण खेत में कम पैदावार होती थी। जमीन व आमदनी कम होने की वजह से घर का लालन पालन मुश्किल हो रहा था। तभी निर्भय के मामा ने उसके पिता से कहा कि आप हमारे गांव गंगादासपुर आ जाइए, हम आपको सब वहां को जमीन दे देंगे जिससे आपको बच्चों को पालने में दिक्कत नहीं होगी। इसके बाद निर्भय के पिता पूरे परिवार को लेकर अपने ससुराल चले जाते हैं और वहीं उसका जीवन यापन शुरू होता है। गंगादासपुर गांव में लालाराम गैंग का आना जाना लगा रहता था, क्योंकि वह इसी इलाके का रहने वाला था और उसकी पैठ इस क्षेत्र में काफी अच्छी थी और इसी पैठ के चलते वह लगातार इस गांव में आता था। उस गैंग के गांव आते ही निर्भय उनके साथ रहता था। गैंग में लड़कियां रहती थीं, उनमें से एक सीमा परिहार भी थी। और एक दिन जब गिरोह गांव आया तो निर्भय की नजर सीमा पर पड़ी तो वह सीमा से प्यार करने लगा। फिर धीरे धीरे मुखबिरी के आरोप में जब पुलिस निर्भय को परेशान करने लगी तो उसने भी हथियार उठा लिए। 25 की उम्र में जालौन जिले के चुरकी गांव में निर्भय ने एक शख्स के घर में डाका डाला, लेकिन निर्भय पकड़ा गया। पुलिस ने निर्भय गुर्जर को पकड़कर जमकर मारपीट की, उसे जेल में बंद कर दिया। जेल से छूटने के बाद निर्भय गुर्जर सीधे चंबल के बीहड़ में पहुंच गया और डाकू लाला राम की शरण ली। डाकू लाला राम की गैंग में रहकर निर्भय सिंह ने अपराध की दुनिया के ककहरा का ज्ञान किया। निर्भय के आने से लाला राम की गैंग और मजबूत हुई। निर्भय दिन दहाड़े गांव में घुसता और तबाही मचाकर लौटता था। चारों ओर निर्भय ने जमकर लूट अपहरण की वारदातों को अंजाम दिया। ये अपराध लाला राम का गैंग कर रहा था, लेकिन नाम निर्भय का हो रहा था। अब सीमा भी निर्भय से प्रेम करने लगी थी। तभी एक दिन गैंग के सरगना लाला राम ने निर्भय की शादी सीमा से करा दी और खुद लाला राम उसका कन्यादान लेता है। कुछ दिनों तक गैंग में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन एक दिन लाला राम और निर्भय के बीच विवाद हो गया और इसी विवाद के चलते निर्भय ने डाकू जय सिंह गुर्जर की गैंग में शामिल हो गया। फिर कुछ दिनों बाद उसने डाकू फक्कड़ की गैंग ज्वाइन कर ली, लेकिन वह जिस लिए वो चंबल में आया था वो उसकी मंशा पूरी नहीं हो रही थी, क्योंकि वह अपने आतंक की छाप पूरे चंबल में छोड़ना चाहता था और इसीलिए कुछ दिनों तक फक्कड़ के गैंग में रहने के बाद उसने अपने गैंग तैयार कर ली और उसके गैंग में 60 लोग थे। एक अलग गैंग तैयार करके उसने कई हथियार इकट्ठा किए और निर्भय के साथ सीमा भी उसके गैंग में शामिल हो गई। धीरे धीरे गैंग बड़ी होती गई। उसके गैंग में 100 से ज्यादा डाकू शामिल हो गए थे। उसके कांटेक्ट बहुत ज्यादा दुरुस्त हो चुके थे। बड़े बड़े अपराधी उससे संपर्क साधते और अलग अलग राज्यों के अमीर लोगों का अपहरण करने की सलाह देते और अपहरण ही एकमात्र उसके आमदनी का जरिया था।
निर्भय की गैंग दिल्ली से लेकर कर्नाटक तक लोगों का अपहरण करने लगी थी। निर्भय का दावा था कि उसके बिचौलिए पूरे भारत में हैं। फिरौती मिलने के बाद निर्भय आधा पैसा बिचौलियों को दे देता था। निर्भय को अब अय्याशी का भूत सवार हो चुका था। गांव वालों के मुताबिक वह जिस गांव में रुकता था वहां उसके लिए एक लड़की का इंतजाम किया जाता था और पूरी रात उस लड़की के साथ nirbhay singh गुजारता था। अब वह शराब और शबाब का आदी हो चुका था और उसकी इसी बात से सीमा नाराज रहती थी। और फिर एक दिन इसी वजह से सीमा ने निर्भय को छोड़कर फिर लालाराम के गैंग में शामिल हो गई। इसके बाद निर्भय की जिंदगी में बसंती की एंट्री हुई। साल 1994 में निर्भय ने दूसरी शादी बसंती से की। 5 साल बाद मौका मिलते ही बसंती निर्भय गैंग के एक सदस्य के साथ ही भाग गई। बसंती औरैया जिले के अजीतमल गांव की रहने वाली थी। उसको खोजता हुआ निर्भय उसके गांव पहुंच गया। बसंती नहीं मिली तो उसकी 11 साल की भतीजी sarla jatav को उठा लाया। बाद में बसंती की निर्भय ने क्रूर तरीके से हत्या की। वह इतना क्रूर था कि निर्भय ने बसंती के प्राइवेट पार्ट में गोली मारी थी, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस उसे चारों तरफ खोज रही थी और वह मुस्कुराते हुए मीडिया को इंटरव्यू दे रहा था। निर्भय के दिमाग में इतनी क्रूरता थी कि उसे क्रूरता करने के लिए दिन रात छोटे पड़ रहे थे। वह 24 घंटे में मात्र 2 घंटे ही सोता था। सरला पहले तो उसके गैंग में ही दिन रात रोती रहती, लेकिन धीरे धीरे मजबूरी में चंबल के माहौल में उसने अपने आप को ढाल लिया। फिर एक दिन बसंती भी भाग गई। फिर निर्भय की जिंदगी में मुन्नी पांडे नाम की एक लड़की का आगमन हुआ। मुन्नी पांडे बहुत खूबसूरत थी। मुन्नी पांडे के रहने के बावजूद निर्भय दूसरी औरतों और लड़कियों के साथ शारीरिक संबंध बनाता था और मुन्नी पांडे भी इसी बात से उससे अक्सर नाराज रहती थी। कुछ सालों तक सब कुछ सही रहा। धीरे धीरे निर्भय और मुन्नी के बीच की दूरी बढ़ गई और गैंग के ही एक लड़के से मुन्नी का अफेयर चलने लगा। कई बार जब निर्भय किसी दूसरे गांव की तरफ चला जाता तो मुन्नी अपने आशिक के साथ रात गुजारती और रंगरलियां मनाती। मुन्नी और उसका प्रेमी ये बात अच्छी तरह जानते थे कि अगर ये सब कुछ निर्भय को पता चल जाएगा तो उसके बदले सिर्फ और सिर्फ मौत मिलेगी। फिर एक दिन घात लगाकर दोनों गैंग से भाग गए, लेकिन निर्भय को उनके भागने का पता चल गया और इसके बाद जो हुआ उसे आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। उसके बाद निर्भय ने उसे और उसके दोस्त को रास्ते में पकड़कर मौत के घाट उतार दिया। कुछ महीनों बाद ही निर्भय की जिंदगी में neelam gupta की एंट्री होती है। साल था 2001। औरैया के सरया गांव से निर्भय ने 13 साल की neelam gupta का अपहरण कर लिया था और फिर कुछ दिनों बाद नीलम से निर्भय शादी कर लेता है। अपहरण और हत्याओं की सैकड़ों वारदातों के बाद उसका गैंग अब अमीर हो चुका था। खूब सारा पैसा कमाने के बाद निर्भय ने अपनी गैंग के लिए महंगे महंगे हथियार खरीद लिए। निर्भय का गिरोह एक तरह से हाईटेक गिरोह बन चुका था। नए और आधुनिक हथियारों का इसके पास जखीरा रहता था।
इन हथियारों में 315 की बंदूक, AK-47, AK-56, 306, 318, SLR, hand grenade, semi automatic जैसे खतरनाक हथियार शामिल थे। लेकिन पुलिस के भीतर भी निर्भय का खौफ था, क्योंकि निर्भय कई बार मीडिया के सामने दावा कर चुका था कि ये हथियार मैंने पुलिस से लिए हैं। और इसके अलावा उसकी गैंग के पास रात में 3 किलोमीटर तक दूर तक देख पाने वाली इंपोर्टेड दूरबीनें भी शामिल थी। इसके अलावा निर्भय सिंह को उस जमाने के नए इलेक्ट्रॉनिक उपकरण रखने का बड़ा शौक था। जहां गिरोह का पड़ाव होता था वहां बाकायदा सौर ऊर्जा की मदद से टीवी चलती थी। सभी सदस्य रात के दौरान फिल्में देखकर नाचते गाते थे। यही नहीं, गैंग के सभी सदस्यों के पास टेप रिकॉर्डर थे। निर्भय ने अपने आपराधिक इतिहास में उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश के बीहड़ को खूब आतंकित किया। चोरी, डकैती और मर्डर करता था। साथ ही वह लोगों के हाथ पैर भी काट देता था। पकड़ अर्थात अपहरण उसका मुख्य काम था। जो उस दौर के लोग हैं वह आज भी उसके किस्से सुनाते हैं कि कैसे लव, सेक्स और धोखे ने उसका साम्राज्य तबाह कर दिया। फिर कुछ दिनों बाद सरला की शादी निर्भय ने अपने दत्तक पुत्र श्याम जाटव से करा दी। श्याम को गोद लेने की कहानी भी किसी फिल्म से कम नहीं है। जब श्याम 12 साल का था तो निर्भय गैंग ने उसका दिल्ली से अपहरण कर लिया। श्याम वैसे तो राजस्थान का रहने वाला था, लेकिन बाद में उसका परिवार दिल्ली में आकर रहने लगा। दिल्ली पुलिस की तमाम कोशिशों के बाद पुलिस उसे छुड़ा नहीं पाई और श्याम के पिता दालचंद ठेकेदार निर्भय को फिरौती नहीं दे पाए। इस वजह से श्याम निर्भय के गैंग में मजबूरी बस रुक गया। तब श्याम की उम्र महज 12 साल थी। श्याम चंबल में रहते रहते निर्भय के करीब आ रहा था। तभी निर्भय के गैंग के कुछ लोग निर्भय को ही मारने की साजिश रच रहे थे और श्याम ने गैंग के भीतर हो रही इसी साजिश का खुलासा कर निर्भय के सामने कर दिया। इसके बाद वह निर्भय गुर्जर की आंखों का तारा बन गया। निर्भय ने उन डकैतों को जिंदा जला दिया, साथ ही श्याम को गोद लेकर अपना बेटा घोषित कर दिया। और इसी के बाद अपहरण कर लाई गई सरला से श्याम की शादी करा दी गई। ब्रांडेड चश्मे और जीन्स टी शर्ट पहनने की शौकीन सरला ने भी फिरौती की कई घटनाओं को अंजाम दिया। निर्भय गुर्जर के अपहरण और फिरौती के धंधे का विस्तार यूपी, एमपी, राजस्थान, दिल्ली, बिहार, महाराष्ट्र और गुजरात तक हो गया था। वह सुपारी लेकर लोगों को उठाने और मारने लगा। उसने बहुत से मामलों में बिचौलियों का भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। निर्भय का बढ़ता साम्राज्य देखकर यूपी और एमपी दोनों सरकारों के लिए वह सिरदर्द बन चुका था। अब चंबल में मीडिया का जमावड़ा रहने लगा था। उसके गैंग की खबरें और निर्भय के इंटरव्यू की रोज की सुर्खियां होती थीं। बड़े बड़े अखबारों में निर्भय के कारनामे पूरे पेज में छपे रहते थे। फिर इसके बाद एमपी के सीएम बाबूलाल गौर और यूपी के तत्कालीन सीएम मुलायम सिंह यादव ने एक साथ बैठक की और निर्भय के खात्मे के लिए पुलिस को फ्री हैंड देने का फैसला किया। इसके बाद इस बैठक के पहले निर्भय ने एक बार मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि अगर वह सरेंडर करेगा तो सिर्फ और सिर्फ मुलायम सिंह की सरकार में ही करेगा, लेकिन सरकार ने उसे सरेंडर कराने के बारे में एक बार भी नहीं सोचा। निर्भय इतना बड़बोला था कि एक बार उसने सपा नेता मुलायम सिंह के भाई शिवपाल सिंह को अपना भाई तक बता दिया था। इसी वजह से विपक्ष ने मुलायम सरकार को खूब घेरा। विपक्ष के दबाव और निर्भय के आतंक से त्रस्त होकर उसके खात्मे की कथा लिखी गई। एक तरफ पुलिस उसे तलाश रही थी और दूसरी तरफ वह मीडिया के लोगों को बुलाकर आए दिन इंटरव्यू देता था। वह मीडिया से दावा करता कि पूरे भारत की पुलिस आ जाए तो मेरा एक बाल भी सीधा नहीं कर सकती। मंत्री लोग सोचते हैं कि वो नेता हैं जो दौलत बनाते हैं, हम भी नेता हैं जो खोपड़ी को मिट्टी में मिलाते हैं। जब निर्भय से पूछा गया कि अलग अलग राज्यों में धमकी और अपहरण की घटनाएं कैसे अंजाम देता है, तो उसने कहा कि जैसे दिग्विजय सिंह, मुलायम सिंह सीएम हैं, उनके पास सांसद और विधायक हैं, वैसे ही हर जिले में मेरे लोग हैं जो मेरे इशारे पर काम करते हैं। मैं हर साल 1 करोड़ रुपए गरीबों पर खर्च करता हूं। औरतों के प्रति निर्भय के झुकाव ने उसे उसके अपराध को चरम पर पहुंचा दिया था। डकैती के दौरान उसने कई पीड़ितों के साथ रेप भी किए थे। उसका कोड नेम WWW लिया जाने लगा, यानी वाइन, वीमेन और वेल्थ। श्याम की शादी भले ही सरला से हुई थी, लेकिन धीरे धीरे निर्भय भी सरला के करीब आ गया और दोनों के बीच कई बार शारीरिक संबंध भी बने। अब एक ससुर अपनी मुंहबोली बहू के साथ रोजाना रंगरलियां मनाता था और उसका बेटा उसका कुछ नहीं कर पा रहा था। अब एक अपराधी के अंत का टाइम आ चुका था, उसके पापों का घड़ा अब भर चुका था। आए दिन उसके और पुलिस के बीच मुठभेड़ होने लगी। कई साथी निर्भय के भी मारे गए। इसके बीच एक बार नीलम ने भागने की कोशिश की, लेकिन वह असफल रही। निर्भय ने उस पर पहरा बढ़ा दिया। अब श्याम को भी लग रहा था कि पुलिस से ये लुका छिपी का खेल ज्यादा दिनों नहीं चलेगा और किसी भी दिन पुलिस की गोली उसके शरीर से प्राणों को जुदा कर सकती है। इसलिए धीरे धीरे श्याम जाटव और नीलम एक दूसरे के करीब आ गए। दोनों के बीच अब प्रेम बढ़ रहा था। गांव के लोग तो यहां तक दावा करते हैं कि जब भी गैंग में निर्भय और सरला नहीं होते थे तो नीलम और श्याम एक दूसरे के साथ रंगरलियां भी मनाते थे। फिर एक दिन मौका पाकर श्याम अपनी मुंह बोली मां को लेकर ही भाग गया। इस घटना ने निर्भय गुर्जर को बहुत बड़ा झटका दिया।
आज तो श्याम ने ही इतनी बड़ी गद्दारी की है कि अपनी माँ को ही लेके भगा, अपनी पत्नी को लेके क्यों नहीं भगा? ये केवल मुझे दुख है।
उनके पिताजी ने बचपन से पाला, पकड़ थी जब हैं, जब उनने उनका नमक नहीं निभा पाया, खून की तरह बहा दिया, जब उनके नहीं हुए तो मेरे क्या होंगे।
लेकिन निर्भय हाथ में हाथ रखकर बैठने वाला तो नहीं था। फिर उसने आग बबूला होकर पत्नी बेटे को जिंदा या मुर्दा पकड़ने वाले को 21 लाख रुपए इनाम देने की घोषणा की। वहीं अपने दत्तक बेटे श्याम की पत्नी सरला से भी उसकी शादी की चर्चाएं गूंजने लगी। फिर निर्भय के डर से उसकी पत्नी नीलम और बेटे श्याम ने साल 2004 में इटावा पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। इसके 2 महीने बाद मुंबई भागने की फिराक में निकली सरला भी पकड़ी गई। इश्क और धोखे से उपजे मतभेदों ने निर्भय गैंग के बीच दरार बढ़ा दी। पुलिस ने इसे मौके के तौर पर इस्तेमाल किया और उसके गैंग के कई लोगों के एनकाउंटर को में मार गिराया गया। निर्भय की ताकत कमजोर पड़ रही थी। धीरे धीरे उसका साम्राज्य ढह रहा था। दोनों ही राज्यों की ओर से उस पर इनाम 2.5-2.5 लाख रुपए यानी निर्भय के सर की कीमत अब 5 लाख रुपए हो। पुलिस ने निर्भय और उससे बात करने वाले फोन की निगरानी शुरू कर दी। निर्भय के एनकाउंटर टीम में शामिल रहे डीएसपी ऋषिकेश यादव बताते हैं कि उस समय अखिल कुमार यूपी एसटीएफ के एसएसपी थे। उनके सोर्स ने निर्भय के ठिकाने का पता दिया। निर्भय की आसनाई और धोखाधड़ी भी उसके गैंग के टूटने और उससे जुड़ी सूचनाओं को लीक होने का एक बड़ा जरिया बनी। सूचना के आधार पर एसटीएफ ने एक दिन पहले शाम को ही उसके पहुंचने की जगह पर डेरा डाल दिया। निर्भय जब वहां पहुंचा तब तक पुलिस अपना वहां जाल बिछा चुकी थी और चारों तरफ से बस निर्भय का इंतजार किया जा रहा था। अब वहां निर्भय पहुंचा, लेकिन सरेंडर की बजाय उसने पुलिस पर गोली चलानी शुरू कर दी और मुठभेड़ में निर्भय मारा गया। इसी के साथ उसके आतंक का खात्मा हो गया। जिस समय निर्भय मारा गया उस समय उसके ऊपर 204 मुकदमे दर्ज थे। इसमें से 100 से अधिक उसने हत्याएं की थी। निर्भय का एनकाउंटर करने वाली पूरी टीम को आउट ऑफ टर्न प्रमोशन दिया गया। निर्भय के बेटे के साथ भागी neelam gupta साल 2016 में जमानत पर जेल से रिहा हुई। श्याम जाटव भी साल 2018 में जेल से छूट गया। वहीं निर्भय के दत्तक बेटे श्याम जाटव की पत्नी सरला को भी पिछले साल सितंबर 2022 में हाईकोर्ट ने रिहा कर दिया। तो ये थी निर्भय गुर्जर की कहानी। आप निर्भय, सरला और नीलम के बारे में क्या सोचते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिएगा।